Prime time bulletin के प्रायोजक हैं।
Earth Skin and Fitness Centre.
Bharat का पहला व एकमात्र QAI accredited centre.
US FDA and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban Udaipur.
नमस्कार, मैं हूँ चंदन सिंह देवड़ा और आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan. Prime time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताजातरीन खबरों के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नजर डालें अब तक की टॉप हेडलाइंस पर। प्रतापनगर थाना पुलिस ने सराफा कारोबारी से 20 लाख का सोना चांदी लूटने वालों को किया गिरफ्तार, माल खरीदने वाले समेत पाँच को पकड़ा। भील प्रदेश मुक्ति मोर्चा का कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन, भिंडर हत्याकांड मामले में आरोपी नहीं पकड़े जाने से खफा है समाज। अजंता गली में ज्वलनशील पदार्थ के भंडारण से हादसे की बनी हुई है आशंका, स्थानीय लोगों ने प्रशासन को चेताया, सौंपा ज्ञापन। और बॉलीवुड कलाकार देओल फैमिली उदयपुर में मेहंदी रस्म के साथ शुरू हुए भांजी की शादी समारोह के कार्यक्रम। उदयपुर शहर के प्रतापनगर थाना क्षेत्र में सराफा व्यवसायी के साथ हुई लाखों की लूट मामले में पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है। इस लूट की वारदात के बहत्तर घंटे में खुलासा करते हुए पुलिस ने पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से 20 लाख रुपए के आभूषण जब्त किए हैं। एसपी भुवन भूषण ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस वारदात के खुलासे की जानकारी दी। प्रतापनगर थाने में प्रार्थी बाबूलाल पुत्र चतरा डांगी निवासी पूरिया गोवला तहसील गिरवा ने रिपोर्ट दी कि जिंग चौराहे स्थित उसकी दुकान मातेश्वर ज्वेलर से दुकान में रखी ज्वेलरी के साथ लेकर वो अपने घर जाता था। रास्ते में गोवला पूरिया गाँव में जाने वाले रोड पर पीछे से मोटरसाइकिल सवार तीन व्यक्ति आए, जिन्होंने उसे चाकू दिखाकर डराया और तकरीबन 20 लाख के जेवर लूट कर फरार हुए। वारदात के बाद पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए जाँच शुरू की। Additional SP Lokesh Dadarwal, deputy Shipra Rajawat, थानाधिकारी हिमांशु सिंह राजावत के निर्देशन में टीम का गठन किया गया और तत्काल प्रभाव से सूचना तंत्र और मुखबिर तंत्र को माकूल करते हुए देवारी क्षेत्र में कुछ संदिग्धों को पकड़ा। इनसे सूचना जुटाने पर युवकों के बड़ी सादड़ी होने की जानकारी मिली। इस पर हिमांशु सिंह थानाधिकारी और उनकी टीम तलाश शुरू करते हुए वहाँ जा पहुँची। इस मामले में अर्जुन चौहान, पितृ कैलाश चौहान निवासी आजाद नगर हिरणमगरी, कमलेश मेघवाल उर्फ कम्मू पिता रूपलाल मेघवाल निवासी रोमाल थाला सलूबर, ऋतिक उर्फ रोहित पिता नारायण लाल जाति हरिजन, हाउसकीपिंग मोटर्स निवासी दरौली को डिटेन कर पूछताछ की गई तो तीनों ने घटना करना स्वीकार किया। इनको गिरफ्तार कर पूछताछ की तो पता चला कि लूटे गए माल में से सोने का कुछ माल दिलीप सिंह तंवर उर्फ दिशु उर्फ दीपक पिता मनोहर सिंह तंवर जाति राजपूत निवासी दर्जियों के नोहरे के पास बड़ी सादड़ी थाना बड़ी सादड़ी को दिया। चांदी के सभी आर्टिकल सुनील सोनी पिता राधेश्याम सोनी निवासी लोहारों की गली बड़ी सादड़ी को दे दिया। इन सभी की मिलीभगत से चांदी को गलाकर सिलिया बना दी गई। सभी पाँचों अभियुक्त गणों को गिरफ्तार करते हुए लूटा गया पूरा माल बरामद कर लिया गया है।
आरोपियों से पूछताछ में सामने आया है कि अभियुक्त अर्जुन चौहान, कमलेश मेघवाल उर्फ कम्मो और ऋतिक उर्फ रोहित ने घटना से करीब 10 दिन पूर्व प्रार्थी बाबूलाल डांगी की दुकान की रेकी कर रहे थे। अभियुक्तों को यह पता चल रहा था कि रोजाना शाम को बाबूलाल डांगी अपनी दुकान से शाम को सोना चांदी को थैले में रखकर अपने घर लेकर जाता है, अगले दिन सुबह वापस लेकर आता है। अभियुक्तों ने प्रार्थी को दुकान से निकलते ही उसका पीछा करना शुरू किया और सुनसान जगह पाते ही उसे चाकू दिखाकर लूट लिया।
ये 25 जनवरी को देवारी क्षेत्र के एक जो ज्वेलरी का व्यवसायी था, उसने एक रिपोर्ट दी कि जब वो अपनी दुकान बंद करके अपना सारा सामान लेकर वापस घर की तरफ आ रहा था तो तीन युवक मोटरसाइकिल पे आए और उन्होंने उसको चाकू दिखाकर उसके सारे जेवरात लूट लिए, जिनकी कीमत करीब 20 लाख रुपए थी, जिसमें 12 किलो चांदी और 17 तोला सोना था। इसमें जो सिटी एडिशनल एसपी साहब हैं, लोकेंद्र दादरवाल साहब, उन्होंने शिप्रा राजावत जो सीओ ईस्ट हैं और हिमांशु जो सीआई प्रताप नगर है, उनको निर्देशित किया कि इसमें टीम बनाकर तुरंत कार्रवाई जाए। तो महज बहत्तर घंटे के अंदर इन्होंने उस लूट का पर्दाफाश किया और रिकवरी भी इन्होंने पूरे 20 लाख के सामान, यानी 12 किलो चांदी और एक सौ सत्रह तोला सोना की इन्होंने पूरी रिकवरी करी। इसके दौरान इन्होंने बड़ी सादरी चित्तौड़ से अर्जुन चौहान, कमलेश मेघवाल और ऋतिक उर्फ रोहित, इन तीनों को गिरफ्तार किया जो उस लूट के अंदर इन्वॉल्व थे। और साथ में जो इनका फैसिलिटेटर करने वाला था, जिसने पूरा ये सामान का इधर उधर करने का काम किया था, दिलीप सिंह तंवर, उसको भी, और जिसने ये सारा सामान खरीदा था जो 411 का मुलजिम सुनार था सुनील सोनी, उन सबको इन्होंने गिरफ्तार किया और पूरे के पूरे 20 लाख के माल की इन्होंने रिकवरी करी। इसके अंदर जो एएसआई हैं पर्वत सिंह, उनकी भी महत्वपूर्ण भूमिका रही। उन्हीं की आसूचना से इन सब जो युवकों, संदिग्ध युवकों का पता चला था, जिस पर इन्होंने पूरी कार्रवाई पूर्ण की। इसमें जो ऋतिक है इसके खिलाफ एक आपराधिक प्रकरण दर्ज है, बाकी दोनों के खिलाफ नहीं है।
श्रीजी एक्सोटिका और रूप मधुबन प्रोजेक्ट की अपार सफलता के बाद अरिहंत ग्रुप लेकर आए हैं अपना नया project Shreeji Exotica phase two.
Modern amenities वाले आलीशान घर उदयपुर की सबसे प्राइम लोकेशन पर,
सेलिब्रेशन मॉल के पीछे,
जहां मिलेगी कई मॉडर्न एमिनिटीज jogging track, community hall
जैसे garden, kids play area, और योगा रूम जैसी सभी आधुनिक सुविधाएं।
लग्जरियस 2 BHK और 3 BHK flats की बुकिंग के लिए संपर्क करें।
श्रीजी डेवलपर्स, शोभागपुरा सर्किल के पास, उदयपुर।
उदयपुर में सोमवार को भील प्रदेश मुक्ति मोर्चा के बैनर तले देवेंद्र भील के हत्यारों को गिरफ्तार करने और जय भीम का झंडा हटाने का विरोध करते हुए जंगी प्रदर्शन किया गया। भील प्रदेश मुक्ति मोर्चा के बैनर तले एसटीएससी समाज के विभिन्न संगठनों ने उग्र प्रदर्शन कलेक्ट्री के बाहर किया और रोड को जाम रखा। भिंडर थाना क्षेत्र में तीन महीने पहले हुई देवेंद्र भील की हत्या के आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग करते हुए कोर्ट चौराहे पर जय भीम के झंडे को हटाने पर आपत्ति जताई। जानकारी के मुताबिक कुछ दिन पहले भिंडर थाना क्षेत्र में देवेंद्र भील नाम के एक युवक की कुएँ में लाश मिली थी। परिजनों ने हत्या की आशंका जताते हुए मामला दर्ज करवाया था, लेकिन पुलिस द्वारा अब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की गई। ऐसे में समाज में खासा आक्रोश फैल गया है। इसके साथ ही उदयपुर के कोर्ट चौराहे पर जय भीम के झंडे को हटाने की बात को लेकर भी समाज और संगठनों में आक्रोश देखा जा रहा है। इन्हीं मुद्दों को लेकर सोमवार को उदयपुर कलेक्ट्रेट पर भील प्रदेश मुक्ति मोर्चा के बैनर तले विभिन्न संगठनों ने अपना विरोध जताया। प्रदर्शनकारियों ने जय जोहार, जय आदिवासी के नारे लगाते हुए प्रशासन से निष्पक्ष कार्रवाई की मांग की है।
हमारे एक भाई जो वल्लभ नगर थाना क्षेत्र में निवासी थे, उन छोटा भाई जो चौदह साल के थे, उनके साथ किसी असामाजिक तत्वों ने, गुंडों ने मिलकर उसको रात को बुलाया। बुलाने के बाद में उसकी निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई। हत्या करने के बाद में कुएँ में उसकी बॉडी फेंक दी गई। उसके बाद नामजद उन अपराधियों के खिलाफ नामजद एफआईआर दर्ज करी वल्लभनगर थाने के अंदर। दर्ज करने के बाद में अभी तक लगभग उसके तीन महीने हो चुके हैं। नवंबर में उसकी घटना हुई थी देवेंद्र भील की, तो आज तक अभी तक कार्रवाई नहीं हो पाई है। और अभी पीछे थोड़े दिन पहले उन्होंने कार्रवाई नहीं करते हुए किसी और अधिकारी को इसकी जांच की रिपोर्ट सौंप दी गई। और वल्लभनगर थाना क्षेत्र जहाँ वहाँ का जो प्रशासन है वो उन अपराधियों को किसी भी तरीके से उनको बचाने का, उनके उनके लिए रक्षक बना हुआ है और उनके खिलाफ आज तक कार्रवाई नहीं कर रहा है। कहते हैं कि एक एफआईआर कट जाने के बाद तीन महीने नब्बे दिन के अंदर चालान पेश हो जाना चाहिए, तो अभी तक चालान पेश नहीं हुआ है। तो पुलिस प्रशासन किसको बचाने का कार्य कर रही है? उसके समर्थन में आज हम कलेक्टर महोदय और एसपी आईजी महोदय से बैठक बात करने आए हैं और ज्ञापन दे करके हम ये उनको पूछना चाहते हैं कि किस आधार पे आप अभी तक कार्रवाई क्यों नहीं करी और क्या करना चाहिए।
Amar Ashish hospital and test tube baby centre Udaipur, जहां आधुनिक तकनीक से मिलता है निसंतान दंपतियों को संतान सुख। तो आज ही डायल करें अपनी खुशियों का नंबर शून्य दो नौ चार दो चार दो नौ शून्य चार चार।
उदयपुर शहर के अजंता गली में रिहायशी इलाका है और यहाँ पर काफी समय से ज्वलनशील पदार्थ का गोदाम संचालित है, जिसके चलते स्थानीय लोगों में खौफ का माहौल बना हुआ है। लोगों का कहना है कि इसे अन्य जगह स्थानांतरित किया जाए, ऐसा ना हो कि कभी कोई हादसा हो और जनहानि हो जाए। लोगों ने इस मामले को लेकर कलेक्टर को ज्ञापन भी सौंपा है। सोमवार को स्थानीय नागरिकों ने अतिरिक्त जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपते हुए बताया कि हाथीपोल अजंता की गली स्थित सिया मस्जिद परिसर में अवैध तरीके से अत्यंत ज्वलनशील पदार्थ और उसके साथ ही कपड़े की कतरने, लकड़ी, केरोसिन, लुब्रिकेट ऑयल आदि का भंडारण किया जा रहा है, जो कि आसपास रहने वालों के लिए जोखिम भरा हो सकता है, जबकि इसके पास ही धार्मिक स्थल और पीछे की ओर एमबी हॉस्पिटल के कर्मचारियों के क्वार्टर और सभागार बना हुआ है। Nursing boys hostel, nursing quarter और पास में ही हृदय विभाग का हॉस्पिटल भी बना हुआ है। अगर इस अवैध गोदाम से कोई घटना घटित होती है तो बड़ी जनहानि होने का अंदेशा बना हुआ है। शाहिद हुसैन ने बताया कि यह अवैध ज्वलनशील पदार्थ का भंडारण J R Bhandari and company द्वारा किया जा रहा है, जिस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है। उन्होंने ज्ञापन सौंपते हुए अवैध गोदाम को हटाने की मांग की है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले भी खांजीपीर इलाके में एक अवैध गोदाम में भीषण आग लग गई थी, जिससे बड़ा नुकसान हुआ था।
हमने अभी एक कलेक्टर साहब को एक ज्ञापन सौंपा है। शिया कम्युनिटी की एक मस्जिद है अपने अजंता होटल हाथीपोल के अंदर, जहां पर कुछ अवैध कब्जेदारियों ने, जिनके पास लाइसेंस नहीं है, वह अति ज्वलनशील विस्फोटक पदार्थ अपने ऑयल है, कपड़ा है, लकड़ी की चीज़ें हैं, जिससे क्या ना विस्फोट होने का डर रहता है। इसी के संदर्भ में हमने एक कलेक्टर साहब को ज्ञापन सौंपा है कि इस पर कार्रवाई की जाए, कि इससे एक बड़ा हादसा होने का अंदेशा है जिस पर जान माल का नुकसान हो सकता है। इसी को मद्देनज़र रखते हुए हमने कार्रवाई के लिए कलेक्टर साहब को बोला है कि वो ध्यान रखें। ये रिहायशी एरिया है, आसपास काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, हॉस्पिटल है, अपना सभाघर है हॉस्पिटल का, नर्सिंग क्वार्टर्स हैं, धार्मिक आयोजन होते हैं वहाँ पर। तो उसके रिगार्डिंग हमने बताया कि वहाँ पर कभी भी कोई हादसा हो तो जान माल का नुकसान हो सकता है। कलेक्टर साहब ने आगे ऑर्डर पास कर दिए हैं और उसको भेजा है कि आपने फॉरवर्ड कर दिया है, उसको आगे भेजे कार्रवाई करने के लिए उन्होंने भरोसा दिलाया है।
बॉलीवुड के हीमैन धर्मेंद्र की दोहती और सनी बॉबी देओल की भांजी डॉक्टर निकिता चौधरी की शादी उदयपुर में होने जा रही है। डॉक्टर निकिता चौधरी सनी देओल की बहन अजीता की बेटी है। शादी के फंक्शन होटल ताज अरावली में शुरू हो चुके हैं। मेहंदी की रस्म के साथ ये कार्यक्रम शुरू है। शादी के फंक्शन तीन दिन तक चलेंगे। देओल परिवार के सदस्य वेडिंग डेस्टिनेशन पर पहुंच चुके हैं। शादी को लेकर ताज अरावली के तमाम एक सौ छिहत्तर कमरे बुक करवाए गए हैं। करीब ढाई सौ मेहमान शादी में शिरकत कर सकते हैं। अजीता अमेरिका में रहती है, इसलिए अमेरिका से भी मेहमान आएंगे। सूत्रों के मुताबिक तीस जनवरी की शाम संगीत सेरेमनी और इकतीस को शादी होगी। देओल परिवार तीन दिन तक उदयपुर में रुकेगा। रविवार को अपनी मां के साथ उदयपुर एयरपोर्ट से निकलते हुए बॉबी देओल, धर्मेंद्र की पत्नी प्रकाश कौर, बेटी सनी बॉबी और दुल्हन निकिता चौधरी उदयपुर पहुंच गए। मेहंदी रस्म से एक दिन पहले ही धर्मेंद्र, उनकी पहली पत्नी प्रकाश कौर, बेटे सनी बॉबी और दुल्हन निकिता चौधरी उदयपुर पहुंचे थे। रविवार दोपहर करीब डेढ़ बजे बॉबी देओल मां प्रकाश कौर के साथ उदयपुर एयरपोर्ट पर पहुंचे थे। एयरपोर्ट पर फैंस की भीड़ जुट गई थी। बॉबी ने फैंस के साथ सेल्फी लेकर उन्हें खुश कर दिया। आपको बता दें कि अपनी भांजी डॉक्टर निकिता चौधरी की शादी के लिए लोकेशन मामा सनी देओल ने डिसाइड किया था। इसके लिए सनी 18 जनवरी को उदयपुर आए थे और ताज अरावली होटल को देखा था। लोकेशन पसंद आने के बाद इवेंट कंपनी से बात कर सब कुछ फाइनल किया गया।
The Scholars Arena, an English medium co-education senior secondary school, pre-nursery to 12th, affiliated to CBSE, well-equipped physics, chemistry, biology and computer lab up to second standard, no school bags, no homework, air-conditioned pre-nursery and nursery classrooms, enabling child to speak fluent English, ensure the best English speaking environment, well-equipped indoor and outdoor game facility. School also ensure full security while pick and drop your child. The Scholars Arena English Medium Senior Secondary School, Savina Bypass, Sector 9, Hiran Magri, Udaipur. Our second branch, New Swami Nagar, 100 Feet Road, Tekri Madadi Link Road, Udaipur.
जनजाति मंत्री बाबूलाल खराड़ी इन दिनों खूब आनंद ले रहे हैं। एक वार्षिकोत्सव में वो चारपाई के ऊपर बैठकर डांस करते हुए नजर आए। हालांकि छात्र छात्राओं ने उन्हें चारपाई पर बिठा लिया और फिर मोरिया डांस करते हुए उन्हें खूब आनंद कराया। आपको बता दें कि आदिवासी इलाके के अंदर ये डांस काफी फेमस है। राजकीय उच्च माध्यमिक स्कूल में वार्षिकोत्सव समारोह में मंत्री जी मुख्य अतिथि के तौर पर गए थे। यहाँ पर खराड़ी को चारपाई पर बैठाकर डांस कराया गया। समारोह में छात्र छात्राओं ने मोरिया नृत्य किया। छात्र छात्राएं चारपाई के चारों ओर डांस करते रहे। डांस करते करते मंच पर बैठे मंत्री के पास गए और उन्हें चारपाई पर बैठा लिया। इसके बाद चारपाई को हवा में उछाला। चारपाई पर बैठे मंत्री भी हाथ हिलाकर डांस करने लगे। मंत्री का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। बाद में कार्यक्रम में मंत्री ने बच्चों को संबोधित करते हुए उनकी हौसला अफजाई की। मंत्री ने स्कूल में दो कमरे निर्माण करने की घोषणा भी की। सवीना थाना इलाके में सीए सर्कल पर दिन दहाड़े फायरिंग करने के मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस आरोपियों से पूछताछ में जुटी हुई है। प्रार्थी ने बताया कि 21 जनवरी को शाम साढ़े पांच बजे के करीब वो उसके दोस्तों के साथ में ऑटो के जरिए सीए सर्कल पर चाय की दुकान पर बैठे थे। वहां पर अचानक दो गाड़ियां आई, जिसमें शहजाद सराड़ी, साजिद उर्फ टोनी, अयूब शाह, बिल्लू कटोरा, हिदायत खान, बाबू मेवाती का लड़का शहरयान खान, अब्दुल तवाद और अन्य आरोपी आए। पुराने रंजिश को लेकर शहजाद सराड़ी द्वारा उसके ऊपर फायर किया गया, जिससे मेरे दोनों पैरों की जांघों पर गोली लगी। साजिद उर्फ टोनी ने भी फायर किए। काले कलर की इको स्पोर्ट्स के चालक ने मेरे ऊपर गाड़ी चढ़ाई, जिससे मैं घायल हो गया। इसके बाद वो लोग भूप सिंह और शराफत द्वारा हमला करने पर वहां से भाग गए। भूप सिंह और शराफत मुझे प्राइवेट वाहन से हॉस्पिटल लेकर आए, जहां पर उसका इलाज किया गया और उसने रिपोर्ट दर्ज कराई। इस मामले पर पुलिस ने गहनता से टीम गठित की और आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए प्रयास किए। इस पर मोहम्मद साजिद उर्फ टोनी, पिता मोहम्मद शबीर निवासी पलटन मोहल्ला सराड़ा और आशिक खान बख्श उर्फ बिल्लू कटोरा, पिता वाहिद बख्श निवासी रज्जा नगर गली नंबर तीन किशनपोल उदयपुर को गिरफ्तार किया है।
पूनम फर्नीचर 31 वर्षों से आपकी सेवा में। Office, hospitals, hotels, college, corporate और सभी तरह के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में टर्न की प्रोजेक्ट्स विशेषज्ञ पूनम फर्नीचर्स आपके लिए लाए हैं zero down payment, zero percent ब्याज पर आसान ऋण योजना। घर के आंगन सा लगे ससुराल का हर कोना। पूनम फर्नीचर के बिना बिटिया ससुराल न जाए। Poonam furnitures, Hiran Magri, sector 5, main road, Udaipur.
Rajasthan police द्वारा प्रदेश में साइबर अपराध को रोकने के लिहाज से अभियान चलाया जा रहा है और इसी के चलते लड़कियां उपलब्ध कराने के नाम पर ठगी करने के आरोप में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से अभी तक 30 सिम कार्ड, 14 एटीएम कार्ड और 9 मोबाइल फोन जब्त किए जा चुके हैं। राजस्थान पुलिस द्वारा साइबर अपराध रोकने के लिए कुछ संदिग्ध मोबाइल नंबरों को ट्रेस पर रखा गया है, जिसको लेकर लगातार लोकेशन खंगाली जा रही है। इसी के चलते सवीना पुलिस ने कुछ नंबरों को लोकेशन पर लिया और उसी के चलते एकलिंगपुरा में किराए के मकान में चार व्यक्ति, जिनका नाम संतोष पाटीदार, शंकर पाटीदार, मेघ पाटीदार और जितेंद्र पाटीदार है। ये पारडा आसपुर जिला dungarpur के रहने वाले हैं। इनकी तलाशी लेने पर चारों अभियुक्तों से नौ मोबाइल फोन, अलग अलग बैंकों के पंद्रह एटीएम कार्ड और अलग अलग टेलीकॉम कंपनी की तकरीबन तीस सिम कार्ड मिले। पूछताछ करने पर इन्होंने बताया कि ऑनलाइन साइट से लोगों को ठगी का शिकार करते हैं। लड़कियां सप्लाई करने के लिए साइट पर विज्ञापन हेतु लड़कियों के फोटो और नंबर ऐड किए जाते हैं, जिससे लोग संपर्क करते हैं। पहले ही ऑनलाइन पैसे ले लेते हैं, फिर उन व्यक्तियों के मोबाइल नंबर ब्लॉक कर देते हैं। पुलिस इन आरोपियों से पूछताछ कर रही है। राजसमंद में रेलमगरा थाना सर्कल में चोरी की वारदात का खुलासा करते हुए पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर चोरी का माल और नकदी बरामद की है। रेलमगरा थाना पुलिस सर्कल में कोटड़ी गांव में हुई चोरी का खुलासा पुलिस ने किया गया है। इसमें दो आरोपियों को पकड़ा गया है। उनके कब्जे से पैंसठ हजार रुपए, बाइक और एक मोबाइल बरामद किया गया है। रेलमगरा थाना इंचार्ज प्रवीण सिंह राजपुरोहित के मुताबिक कोटड़ी गांव में गत सत्रह जनवरी को देवीलाल पुत्र अमरचंद सालवी के किराए के मकान में एलएनटी मशीन ऑपरेटर अजय मीणा व हेल्पर चेतन प्रकाश सिंह के कमरे के बैग में रखे तीन लाख तीस हजार रुपए और एक बाइक चोरी कर ली गई थी। इसकी रिपोर्ट देवीलाल ने रेलमगरा थाने में दर्ज करवाई थी। प्रकरण की जांच करते हुए आरोपी चेतन प्रकाश सिंह पुत्र अर्जुन सिंह रावत निवासी मायला गुड़ा बोरीमादा थाना सिरियारी जिला पाली और अजय मीणा पुत्र नारायण लाल मीणा चौरासी dungarpur को डिटेन कर पूछताछ की। दोनों ने चोरी की वारदात करना कबूल कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों की निशानदेही के बाद उनके कब्जे से पैंसठ हजार रुपए और बाइक के अलावा एक मोबाइल बरामद कर लिया है। शेष नकदी बरामदगी के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। चलते चलते फिर नजर डाल लेते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर। प्रतापनगर थाना पुलिस ने सराफा कारोबारी से 20 लाख का सोना चांदी लूटने वालों को किया गिरफ्तार, माल खरीदने वाले समेत पांच को पकड़ा। भील प्रदेश मुक्ति मोर्चा का कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन, भिंडर हत्याकांड मामले में आरोपी नहीं पकड़े जाने से खफा है समाज। जनता गली में ज्वलनशील पदार्थ के भंडारण से हादसे की बनी हुई है आशंका, स्थानीय लोगों ने प्रशासन को चेताया, सौंपा ज्ञापन। और बॉलीवुड कलाकार देओल फैमिली उदयपुर में मेहंदी रस्म के साथ शुरू हुए भांजी की शादी समारोह के कार्यक्रम। तो ये थी अब तक की खास खबरें। अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश और संभाग की खबरों से अपडेट रहना है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए पूरी टीम को साथ। आप बने रहें न्यूज़ 91 राजस्थान के साथ। टी टाइम में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
Prime time bulletin के प्रायोजक हैं
Earth Skin and Fitness Center,
Bharat का पहला व एकमात्र QAI accredited centre.
US FDA and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।